प्रियाग राज में कुम्प के समय में बनी सड़के कुछ ही महीनों बाद अब उखनने लगी है शहर में जगा जगा सड़कों पर गटे होने से पानी भी लगने लगा है कौर करने वाली बात ये है कि इस साल की बारिश को बहुत अच्छी नहीं कहा जा सकता है फिर भी सरकार के दावों की पोल खुलने लगी है कप्तर पुनम सिंग ने कहा कि सरकार पहले विकास विकास की बात कर रही थी प्रयागराज में सुंदरी करन कब दावा किया जा रहा था लेकिन लगता है कि इसमें बड़ा गोटाला हुआ है सड़क आवगमिन का अहम जर्या होता है ये सड़के एक साल में ही खराब हो गई उन्होंने योगी सरकार से इस दिसा में गंभिर्ता से प्रयास करने की मांग की है और काम में लापरवाई बरतने वाले अफ्चरों के खिलाफ एकसल नेने की भी बात कही तेकि हम लोग जो आम जनता है हम लोगों का एक सड़क या रोड जो भी है आवागवन का एक महें जरिया होता है लोगी देख रहे हैं कि अभी इस अक साल हुआ है जो स़कार जो है एक विकास विकास चिला रही थी कि पूरे प्रयादामें जो ने इन सड़कों रोड का और विकास और सुंदरी करन हुआ है, तो यह सुंदरी करन खौर रोड पहत एक बारिश्चिव बहे गया है, मैं तुरी कहूं नी कि यह बहुत बड़े घुटाले का तो है, एक सिगनल भी है, संकेश संकेश दे रहा है, यह कम से कम रोडे बनी है, तो कम से कम एपलियों सब्सक्र आपको बता दे कि योगी राजवें प्रतेश सरकार गढढ़ा मुक्त करने की बात कहती है, पर स्वार्ट सिटी प्रयागरा में जग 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 गढढ़े दिख रहे हैं, इसको लेकर आंदोलन भले ही नहीं हो रहे हैं, पर लोगों में कहीं ना कहीं नाराजगी जरूर है मुकुन तिवारी ने बड़े दावे के साथ कहा कि मानक के अनुरूप, काम नहीं होगा तो गढढ़े दिखेंगे ही, उन्होंने कहा कि तुम के नाम पर बहुत बड़ा घपला भोटाला हुआ है, अगर इसमी उचिस तरिये जाच हो तो कई अपसर और मंत्री जेल में होंगे, उन्होंने कहा कि हर्च और आये पर जल भरा हो रहा है, सरत्वों पर गढढ़े हैं, उन्होंने कहा कि ये उत्तर प्रदेश का दुरूबहाग है, ये हल्की सी बारिश में प्रियागराज की हालत बत से बत्तर हो गई है, जब मानक के अनुरूप कारी होंगा रहीं, तो गड़े तो होंगे ही, जब इकारी चल ला था, चुकि उस समय मैं सिकायत किया था अधिकारियों से, कि जो कारी हो रहें में घपले और घोटाले प्रतीत हो रहें, और जो इसके विभाग के अफसर थे, जो सम्मनी दिकारी, उन्होंने इमानदारी से काम नहीं किया, कुंब के नाम पर तो बहुर बड़ा घपला घोटाला हुआ है, यह जिसकी उच्चस्त्री नयाई जाच हो जाए, तो कई अपसर और कई मंत्री जेल में हो गया, यह दावे के साथ कहना चाहता हूँ, आज हर चौराहा बैड़ गया है, हर चौराहे पर पानी जल भरा हो है, जगा जगा गड़े हो गए, कोई पूछने वाला है नहीं, सारे ठीकेदारों को भुक्तान हो गया, सारे जिमेदारिकारियों का कमिशन बन गया, काम अब चेक कौन करें, यह दुरभाग है उत्तरपदेश का, कि आज जिस तरह से घपले गोटाले के बीद में विकास का दा चिने इदें.